Good evening dear students, polytechnic libre learning में आप सभी का स्वागत है। तो बच्चों, जैसा कि पिछली बार मैंने एक वीडियो बनाया था, उसमें उत्तर प्रदेश पॉलिटेक्निक प्रवेश परीक्षा 2021 का जो प्रश्न पत्र था उसको हम डिस्कस कर रहे थे, ग्रुप ए यानी इंजीनियरिंग ग्रुप का जो प्रश्न पत्र था। तो बच्चों, आपको मैंने बताया था कि जो ग्रुप ए या कोई भी अब पॉलिटेक्निक जो प्रवेश परीक्षा है उत्तर प्रदेश में, वो ऑनलाइन माध्यम से, जिसे हम सीबीटी कहते हैं, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट के माध्यम से आयोजित होती है। तो मैंने बताया था ग्रुप ए में टोटल 100 प्रश्न आते हैं बहुविकल्पीय, 1 से 50 जो प्रश्न होते हैं वो गणित से संबंधित होते हैं और इक्यावन से जो 100 तक के प्रश्न होते हैं वो उसमें साइंस से संबंधित होते हैं, जिसमें भौतिक विज्ञान और रसायन विज्ञान और इस तरीके के साइंस से संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं। तो बच्चों, 1 से 50 तक मैंने आपसे डिस्कस किया था। लेवल आपका क्या रहता है, सारे हाई स्कूल लेवल के प्रश्न होते हैं जो आप पढ़ रहे हैं या पढ़ चुके हैं, उनको अच्छे से आप तैयार कर लीजिए। और अब हम बात करने जा रहे हैं साइंस के किस तरीके के प्रश्न पूछे जाते हैं, ताकि आप फोकस कर सकें कि हाँ इस तरीके के प्रश्न आते हैं, तो वो कॉन्सेप्ट आप तैयार कर सकें अपनी बुक से, उसको लिख करके पॉइंट वाइज सीख सकें। इससे आपको मेरिट में अच्छे अंक हासिल करने में बहुत मदद मिलेगी। तो आइए बिना देरी की शुरुआत करते हैं। तो इक्यावन यानी कि ये साइंस का पहला प्रश्न रहेगा आपका। तो देखिए क्या है इक्यावन में आपका, जिन मात्रकों को मूल मात्रक के पदों में लिखा जाता है वो क्या कहलाते हैं, व्युत्पन्न मात्रक। अगला है परिपथ भंजक युक्ति, जो घरेलू विद्युत वायरिंग में वायरिंग में फ्यूज के स्थान पर प्रयुक्त हो सकती है, वो उसको क्या कहते हैं, एमसीबी। अगला है आपका, निम्न कणों में से कौन सबसे अधिक बल का अनुभव करेगा जब वे चुंबकीय क्षेत्र में समान वेग से प्रक्षेपित किए जाते हैं, तो ये पहला ऑप्शन आपका सही है। अगला है ऊष्मीय विद्युत युक्तियों में तंतु अधिकतर बनाए जाते हैं, किसके बनाए जाते हैं ऊष्मीय विद्युत युक्तियों में, नाइक्रोम के। इसके बाद है आपका एक 200 मेगावाट शक्ति का पावर स्टेशन प्रतिदिन विद्युत ऊर्जा उत्पन्न करता है, कितनी करता है, ये है 4800 मेगावाट आवर। तो ये आपका सही ऑप्शन है इनके अनुसार तीसरा वाला। तो इसको आप लोग इस तरीके के प्रश्न, बच्चों मैं एक बात आपको फिर बार बार कहता हूँ और फिर बता रहा हूँ कि प्रश्नों का जो लेवल है वो यही रहेगा, इसी तरीके के प्रश्न ही लगातार पूछे जाते हैं। प्रश्न बैंक में उनके जो रहता है डेटाबेस वो स्टोर रहते हैं, बस उनका रूप बदल जाता है। हो सकता है कि जो क्रम है उनका ये बदल जाए, कुछ जो चीज़ें हैं जो यूनिट वगैरह है वो बदल दें या थोड़ा सा घुमा करके पूछ लें, ये चीज़ हो सकती है। तो इसमें आपको तैयार रहना है और इसी तरीके के प्रश्नों को तैयार करना है। अब किसी प्रिज्म के कारण उत्पन्न कोणीय विक्षेपण का सूत्र होता है, ये चार ऑप्शन आपको दिए रहेंगे, सूत्र के रूप में ये नहीं दिख रहा है, इमेज है, लेकिन जब आप कंप्यूटर में परीक्षा देंगे तो आपको क्लियर दिखाई देगा, परेशान होने की जरूरत नहीं है। तो ये उत्पन्न कोणीय विक्षेपण का सूत्र याद कर लीजिए तो उससे आप उसको सॉल्व कर पाएंगे।
इसी तरीके से एक पतले प्रिज्म से गुजरने वाले प्रकाश किरण का विचलन कोण का सूत्र होता है। तो ये विचलन कोण का सूत्र आप तैयार कर लीजिए, इसमें अभी नहीं दिख रहा है कोई बात नहीं, जब आप कंप्यूटर पर परीक्षा देंगे तो आपको दिखाई देगा। सही उत्तर ये नीचे वाला है। अब अशुद्ध सूत्र है, ये देखिए वोल्टेज और जो विद्युत धारा होती है उसमें संबंध स्थापित करने वाला समीकरण चार दिए हैं, तो उनमें पूछ रहा है कि अशुद्ध सूत्र कौन सा है जो गलत है, तो उसमें चौथा था, अभी दिख नहीं रहा है, लेकिन आपको दिक्कत परेशान होने की जरूरत नहीं। अब ये प्रश्न ऐसा है कि हमेशा पूछा ही जाता है और हमेशा से पूछा जाता रहा है। तो अब आप सोचिए कि इस तरीके की सिंपल प्रश्न जो हमेशा पूछे जाते हैं वही पैटर्न रहता है, कुछ उसमें अंतर नहीं आता है। अगला है आपका विद्युत, सॉरी चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न किया जा सकता है इन दोनों में, यानी गतिमान आवेश से परिवर्तित विद्युत क्षेत्र, या कह रहा है इन दोनों में से या इनमें से कोई नहीं, तो इन दोनों से, यानी गतिमान आवेश से और परिवर्तित विद्युत क्षेत्र से। तो तीसरा ऑप्शन आपका सी वाला इसमें सही है। अगला है आपका एक उत्तल लेंस द्वारा किसी वस्तु का तीन गुना वास्तविक प्रतिबिंब प्राप्त होता है, वस्तु रखी है किसके मध्य में कह रहा है रखी है, टू एफ और एफ के मध्य, एफ पर, टू एफ के बाहर, एफ और प्रकाशीय केंद्र के बीच। तो पहला ऑप्शन आपका सही है, टू एफ और एफ के मध्य। अगला है किसी अवतल दर्पण के मुख्य अक्ष पर एक वस्तु अनंत से फोकस तक लाई जाती है तो प्रतिबिंब की प्रकृति कैसी होगी, वास्तविक, उल्टी, आकार बढ़ता है या उपरोक्त सभी। तो उपरोक्त सभी इस केस में सही है इनके अनुसार। अगला है आपका एक नैनोमीटर बराबर इतने एंगस्ट्रॉम, खाली जगह है तो आपको ये सिंपल पता होना चाहिए कि एक नैनोमीटर में कितने एंगस्ट्रॉम होते हैं या इतने एक एंगस्ट्रॉम में कितने नैनोमीटर होते हैं, तो आप उससे आसानी से सॉल्व कर लेंगे। ये इस इनके अनुसार दस एंगस्ट्रॉम सही आंसर है। अगला है एक कार का हेड हैंडलैम्प अड़तालीस वाट का बारह वोल्ट की बैटरी पर कार्य करता है तो उसका उचित फ्यूज होगा कितने एम्पियर का पूछ रहे हैं, तो पाँच एम्पियर का इनके अनुसार होगा। तो ये सिंपल सा सूत्र है, इसको आप अगर फार्मूला बेस्ड आप लगाएंगे तो इसको निकल करके आ जाएगा। अगला है कौन सा अर्धचालक नहीं है, चार इन्होंने ऑप्शन दे रखे हैं, कह रहे हैं इनमें से कौन सा अर्धचालक नहीं है, तो सेलेनियम, जर्मेनियम, चांदी, सिलिकॉन। तो सेलेनियम, जर्मेनियम, सिलिकॉन तो ये अर्धचालक है, चांदी अर्धचालक नहीं है, तो इसमें सही आंसर चांदी है। अगला है एक 200 वाट टीवी चार घंटे तक चलता है तो व्यय विद्युत यूनिट है, कह रहे हैं एक 200 वाट का टीवी यदि चार घंटे तक चलाते हैं तो कितने जो यूनिट लाइट है वो हमारी खर्च होगी, तो इनके अनुसार गणना करके सीधा आप निकाल सकते हैं, सूत्र है उसका 0.8 आपका निकल करके आएगा। अगला है एक प्रकाश किरण समतल दर्पण पर इस प्रकार आपतित होती है कि किरण व दर्पण के मध्य 30 डिग्री का कोण बनता है, तो कह रहे हैं निम्न में से सही कथन है, ए, ए, आपतित किरण तथा परावर्तित किरण के मध्य 60 डिग्री का कोण है, परावर्तन कोण 30 डिग्री, अपवर्तन कोण 30 डिग्री, आपतित किरण तथा परावर्तित किरण के मध्य 120 डिग्री का कोण है। तो इनके अनुसार सही ऑप्शन है वो डी है, ए, आपतित किरण तथा परावर्तित किरण के मध्य 120 डिग्री का कोण है। तो कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है, अगर आपने किया होगा, पढ़ा होगा और हाई स्कूल के सिलेबस में भी है तो आप इसको जरूर कर लेंगे।
अगला है, भारत में घरेलू उपयोग के लिए आपूर्ति की जाने वाली विद्युत शक्ति है, यानी कह रहे हैं घरों में कितने वोल्ट और हर्ट्ज की विद्युत शक्ति सप्लाई होती है, तो ये सही ऑप्शन इनके अनुसार है 220 वोल्ट और 50 हर्ट्ज की। ये लिखा भी रहता है, आप इसको जो, जो नॉर्मल ये प्रश्न है जी के टाइप का, इसको तो आपको पता होना ही चाहिए। अगला है आपका, एक बल्ब 200 वोल्ट पर एक एम्पियर की धारा लेता है तो बल्ब की शक्ति है, शक्ति यानी पावर पूछ रहा है तो इसमें 220 वाट आप सूत्र में सीधा रख करके निकाल सकते हैं। एक उत्तल दर्पण की वक्रता त्रिज्या जीरो दशमलव तीन मीटर है, दर्पण की फोकस दूरी का ये भी सूत्र से निकल आएगा, 15 सेंटीमीटर इनके अनुसार आंसर आ रहा है। अगला है 12 इंच गहराई वाली एक बाल्टी में पानी इतने भरा है, बाल्टी की आभासी गहराई है, ये भी बिल्कुल आभासी वाला ही जो सूत्र होता है उससे निकल के आ जाएगा, 9 इंच आएगा आंसर। एक विद्युत बल्ब के तंतु का अधिकतम संभावित ताप होगा, कह रहे हैं विद्युत बल्ब का जो तंतु होता है उसका अधिकतम संभावित ताप कितना होगा, तो इनके अनुसार 2500 डिग्री सेल्सियस होना चाहिए। यदि एक जीवाणु का आकार 20 माइक्रोन है, एक सेंटीमीटर में जीवाणु की संख्या कितनी होगी? कह रहे हैं एक जीवाणु का आकार कितना है, 20 माइक्रोन का, तो एक सेंटीमीटर में जीवाणु की संख्या कितनी होगी, इसको फार्मूले से निकाल लेना है। एक माइक्रोन का मान कितना होता है मीटर में, ये देखिए दस की घात माइनस छः मीटर, बिल्कुल सिंपल सा इजी प्रश्न पूछ लिया। अगला है three point two five into ten raise to power minus three centimetre में सार्थक अंक कितने हैं, तो इनके अनुसार सार्थक अंक कितने, चार। वे पदार्थ जिनका उच्च प्रतिरोध अनंत होता है वो क्या कहलाते हैं, अचालक। उच्च प्रतिरोध क्या होता है, अनंत होता है, वो अचालक कहलाते हैं, इंसुलेटर कहते हैं अंग्रेजी में। अगला है एल्कोहल के ऑक्सीकरण से प्राप्त होता है, तो एल्कोहल का जब हम ऑक्सीकरण करते हैं तो क्या मिलता है, कार्बोक्सिलिक अम्ल। ये आप इस ध्यान रखिएगा, सिंपल छोटे-छोटे फॉर्मूले हैं जो कि साइंस से संबंधित आपके पूछे जाएंगे। अगला है कमरे के तापमान पर द्रव अवस्था में पाई जाने वाली अधातु है। अधातु कौन सी है जो कमरे के तापमान पर द्रव अवस्था में पाई जाती है, ब्रोमियम, यानी पहला ऑप्शन इसका सही है। अगला हीरे में बंध की प्रकृति है, कैसी होती है, कौन सा बंध होता है, धात्विक सहसंयोजक, आयनिक या उपसहसंयोजक, तो इनके अनुसार सही आंसर है उप सह सॉरी सहसंयोजक, यानी बी ऑप्शन इसमें सही है, कोवेलेंट बॉन्ड होता है। अगला है आपका कार्बन की संयोजकता है, बिल्कुल सिंपल सा प्रश्न है, कार्बन की संयोजकता कितनी होती है, तो इनके अनुसार चार होती है। पढ़ लीजिए इसको, आपके साइंस में बेसिक हाई स्कूल का बिल्कुल जो आपका सिलेबस है उसमें सारा कुछ सम्मिलित है, आपको किसी भी बुक में एनसीईआरटी की बुक में मिल जाएगा, कोई और बुक आप रेफर करते हैं तो उसमें भी मिल जाएगा। क्षारीय विलयन का पीएच मान कितना होता है, चौदह होता है, सात से ज़्यादा या सात से कम या सात से ज़्यादा या सात होता है तो कितना होता है, बी ऑप्शन सही है आपका, ग्रेटर देन सेवन यानी सात से ज़्यादा। अगला है निम्न में से कौन सी अक्रिय गैस नहीं है।
अगला है आपका, निम्न में से कौन अक्रिय गैस नहीं है? तो अक्रिय गैस कौन सी नहीं है? आपका डी ऑप्शन सही है, ये अक्रिय गैस नहीं है। सभी क्षारकों में सामान्य रूप से उपस्थित होता है। सभी क्षारकों में समान रूप से क्या उपस्थित होता है? ओ एच माइनस, ये पहला ऑप्शन आपका सही है। तापमान का ऐसा ही मात्रक क्या है? तापमान का जो ऐसा ही मात्रक होता है वो चार में से पूछ रहा है क्या होता है? तो ये जीरो डिग्री सेल्सियस, जीरो इसका ऐसा ही मात्रक क्या होता है, इसको आप लोग देख लीजिएगा, ये केल्विन होता है। जो सही आंसर इनके अनुसार है, तापमान का ऐसा ही मात्रक क्या होता है? केल्विन। तो इसमें कंफ्यूज मत होइएगा, इसको जरूर याद रखिएगा। अगला है क्लोरीन का परमाणु द्रव्यमान है। क्लोरीन का परमाणु द्रव्यमान कितना होता है इनके अनुसार? पैंतीस दशमलव पाँच यू. तो ये आपका याद रख लेना है, ये सिंपल सा प्रश्न है जो आपको हमेशा पूछा जाता है। आप कह रहे हैं P H plus P O H बराबर क्या होगा? चौदह, ग्यारह, दस, बारह, तो सही आंसर इनके अनुसार है चौदह। अगला है संक्षारण के कारण जो तांबे पर बनने वाली परत होती है, तो संक्षारण के कारण तांबे पर बनने वाली परत कौन सी होती है, किस रंग की करें? नीले रंग की, हरे रंग की, काले रंग की, लाल भूरे रंग की, तो ये होती है हरे रंग की, ये सही आंसर है संक्षारण के कारण। अगला है कीटोन क्रियात्मक समूह होता है। कह रहे हैं कि जो कीटोन होता है वो क्रियात्मक समूह होता है किसका? ये पहला ऑप्शन दिख नहीं रहा है, तो ये पहला ऑप्शन ही सही है, इसको आप जरूर पढ़ लीजिएगा, आपकी बुक में मिल जाएगा। अगला है सी ए एच टू में बंध की प्रकृति क्या है? आयनिक बंध होता है इनके अनुसार। अगला है सल्फर में एक अणु की में उपस्थित परमाणुओं की संख्या कितनी होती है? इसमें आठ, चार, छः, पाँच, तो एक सल्फर में अणु में उपस्थित परमाणुओं की संख्या आठ होती है इनके अनुसार। बाकी आप देख लीजिएगा बुक में क्या आंसर सही दिया हुआ है। अगला है आपका अमोनिया में हाइड्रोजन और नाइट्रोजन के द्रव्यमानों का अनुपात सदैव सदैव रहता है। कितना अनुपात रहता है अमोनिया में नाइट्रोजन और हाइड्रोजन के द्रव्यमानों का? चौदह अनुपात तीन, दूसरा ऑप्शन इनके अनुसार सही है। अगला है उदासीन विलयन का पीएच मान होता है। उदासीन विलयन का पीएच मान कह रहे हैं कि सात से ज़्यादा होता है, सात होता है या लेस देन सेवन होता है, और इसमें या फिर चौदह होता है, तो इसमें जो उदासीन विलयन होता है वो सात होता है, उसका मान सात जिसका पीएच मान होता है वो उदासीन विलयन माना जाता है। अगला है क्लोरोफिल में कौन सी धातु होती है? तो ये मैग्नीशियम इनके इनके अनुसार सही आंसर है। अगला है आपका मीथेन में कार्बन और हाइड्रोजन के द्रव्यमानों का अनुपात सदैव रहता है। कितने? चार ऑप्शन दिए हैं, इनके अनुसार थ्री अनुपाते वन है, यानी तीन अनुपाते एक। तो ये मीथेन में कार्बन और हाइड्रोजन के द्रव्यमानों का अनुपात होता है।
अगला है यौगिक जल में हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के द्रव्यमानों का अनुपात सदैव इतना होता है। ये देखिए कि एक ही तरीके के तीन चार प्रश्न आपको मिल गए कि यानी पूछ लिया कुछ भी कि इसमें इतने इसका और इसका अनुपात क्या होता है। तो यौगिक जल में हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के द्रव्यमानों का अनुपात सही होता है एक अनुपात आठ इनके अनुसार। अगला है प्लास्टर ऑफ पेरिस का करें रासायनिक सूत्र क्या होता है, यहाँ दिख नहीं रहा है, बाकी प्लास्टर ऑफ पेरिस का या इस तरीके के जो भी होते हैं उनका सभी का आप पढ़ लीजिए, किसी न किसी का जरूर पूछा जाता है। तो सही ऑप्शन इनका बी वाला है। कार्बोक्सिलिक क्रियात्मक समूह का रासायनिक सूत्र क्या है, ये आपका सी ऑप्शन बिल्कुल सही है, सिंपल सा है, ये हमेशा आपके पूरे सिलेबस में भी इसको अच्छे से आपको पढ़ लेना है। अब ये चार ऑप्शन जो दिए हैं वो ऑप्शन तो नहीं दिख रहे हैं, लेकिन कोई बात नहीं, ये आपको पता है कि बेंजीन कैसा है, यानी बेंजीन को किससे प्रदर्शित करते हैं, चार ऑप्शन दिए जाएंगे, उनमें से आपको सही ऑप्शन चूज करना रहेगा। उसके बाद फिर है एच सी एल और एन ए ओ एच के अनुमापन में किस सूचक का प्रयोग किया जाता है, फिनोप्थेलिन का प्रयोग किया जाता है। तो ये तो बिल्कुल इजी है, ये आप आसानी से कर लेंगे। अगला है आपका धातुओं के तारों को जोड़ने के लिए प्रयोग में लाई जाने वाली मिश्र धातु कौन सी है, सोल्डर का प्रयोग किया जाता है। अगला आपका लास्ट प्रश्न है एल्केन श्रेणी के प्रथम सदस्य, एल्केन श्रेणी जो होती है उसका प्रथम सदस्य कौन होते हैं, प्रोपेन है, मीथेन है, ईथेन है, या इनमें से कोई नहीं। तो इनमें से सही आंसर है वो बी ऑप्शन है आपका मीथेन, यानी एल्केन श्रेणी का जो प्रथम सदस्य है वो क्या है, मीथेन। तो इस तरह से बच्चों आपने 50 प्रश्न देखे जो आपके साइंस से संबंधित थे, वो आपकी हाई स्कूल में जो साइंस चलती है ज़्यादातर उसी के आसपास हैं। कॉन्सेप्चुअल प्रश्न हैं, कोई भी आप बुक खरीद सकते हैं, एनसीईआरटी बुक में आपको ज़रूर मिल जाएंगे। अच्छे से बस आपको फोकस करके स्टडी कर लेना है। कॉन्सेप्चुअल, फार्मूला बेस्ड या सीधे सीधे बिल्कुल प्रश्न पूछ लिए जाते हैं। यदि आपको कॉन्सेप्ट क्लियर है तो आप उनको ज़रूर सॉल्व कर लेंगे। तो उम्मीद करता हूँ आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। जो भी आपके ऐसे दोस्त हों या जान परिचित में हो जो पॉलिटेक्निक की प्रवेश परीक्षा में बैठने के इच्छुक हों, फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं, उन तक ये वीडियो जरूर पहुंचा दीजिए। इस वीडियो को जरूर देखना है ताकि आपको पता चल सके कि किस तरीके के प्रश्न पूछे जाते हैं और आप अपनी तैयारियों को उसी तरह से फोकस कर सकें। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आया होगा, अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, अपने दोस्तों को फॉरवर्ड करिए। इसी तरीके के उपयोगी वीडियो और टिप्स के साथ फिर आपसे नेक्स्ट टाइम मिलूंगा। तब तक अपनी तैयारी जारी रखिए। आज के लिए इतना काफ़ी है। Thank you very much. आप सभी का दिन शुभ हो।